तो इसलिए मैं उनको खाने देता हूँ। मेरे सारे प्लांटों में ये लगे हुए हैं, जिनमें नीचे से लेके ऊपर तक, ये देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे कांग्रेट्स कीजिए क्योंकि हमने जो है नया GoPro ले लिया है। अभी मैं जो है इस GoPro से शूट कर रहा हूँ। इस, इसका जो अनबॉक्सिंग का वीडियो वो हमारे मम्मल व्लॉग चैनल पे आएगा, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और अभी जो व्लॉग है वो भी काफ़ी अच्छे आएंगे। और ये वीडियो जो आज Gardening का वीडियो अभी हम शूट करेंगे वो भी हम इसी कैमरे से करेंगे, तो आप बताना वीडियो देखकर कि इसकी क्वालिटी कैसी है। हालांकि इसकी जो अभी मैं शूट कर रहा हूँ इसको टेन एटी पे कर रहा हूँ, तो देखते हैं कैसी इसकी क्लैरिटी है। टेस्ट भी हो जाएगा और आपको जो है मैं यहाँ की अपडेट जो है वो देने वाला हूँ आज प्लांटों की। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी मैं जो हमारे खेत वाला जो एरिया है वहाँ पे आया हुआ हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन से plant हैं जिनकी अपडेट आपको देनी है। और दोस्तों अभी मैंने सुपर व्यू जो है वो ऑन कर रखा है, इसलिए सारी चीज़ें आपको ईजिली दिख जाएगी। ये देखिए हमारे सदाबहार के प्लांट्स हैं यहाँ पे, और ये अमरूद का है लेकिन अभी इसमें कुछ लगा नहीं है तो अपडेट देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपने ये plant ज़रूर देखा होगा मेरा अंजीर का, और इसका एक शॉर्ट वीडियो मैंने डाला था जब मैंने इस पर जो एक अंजीर लगी हुई थी तब। और देखिए इतना छोटा ये पेड़ जो ये ब्रांच आपको दिख रही है इससे भी छोटा था ये जब मैं लेके आया था, और बहुत तेज़ी से इसने ग्रोथ स्टार्ट की है। और देखिए पूरा plant कितना बढ़ गया है। ये देखिए plant तो बड़ा सो बड़ा, इस पर फ्रूटिंग देखिए आप कितनी कमाल की हो रही है। यहाँ देखिए पूरी ब्रांच जो है फ्रूट से भरी हुई है। और यहाँ पे देख लीजिए इस ब्रांच पे देखिए नीचे से लेके ऊपर तक, ये देखिए। और दोस्तों ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, हमने इनको खा कर देखा था, बहुत टेस्टी होती है। और ये हेल्थी भी है, <clears throat> tasty के साथ साथ बहुत हेल्थी है। मैं इससे बहुत खुश हूँ कि मेरे पास एक ऐसा plant है जिसके अंदर जो है न्यूट्रिशन भरा जो फ्रूट है वो लगता है, इसमें न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ये बहुत हेल्थी है। मैं तो ये डेली खाया करूँगा, ये सभी को वैसे खाना चाहिए लेकिन मैं इसको डेली खाऊंगा क्यों घर का plant है। और इसके पत्ते भी देखिए बहुत बड़े बड़े हो गए। हालांकि मेरे साथ जो है मेरे एक दो कज़न भी वो भी लेके आए थे, ये उनका plant जितना लेके आया था उतना ही है, लेकिन अपना plant देखिए वो यहाँ पे देखने आया तो कहते यार तेरा plant बहुत बड़ा हो गया। तो दोस्तों खाद वगैरह थोड़ा सा अगर हम ध्यान रखें तो देखिए प्लांट्स का क्या रंग निकल के आते हैं। तो ये हमारा अंजीर का था जिसकी अपडेट मुझे आपको देनी थी, बाकी plant की अपडेट और देता हूँ आपको। ये देखिए हमने कुछ दिन पहले यहाँ पे जो एक plant है लोकाट का वो लगाया था, ये मैंने दो plant लगाए थे, अभी तक ठीक चल रहे हैं। और इनमें यहाँ पे जो है नीचे छोटी छोटी ग्रोथ जो है वो स्टार्ट हो गई है, बाकी ये plant भी ठीक चल रहा है। यहाँ इसके बाद जो ये है ये एमलीज के बल्ब हैं, मैंने इसको कट नहीं किया, इनको वैसे कट कर देना चाहिए, उसके बाद plant को जो है थोड़ी सी पावर मिल जाती है और फूल खिलने के लिए इनको जो है एनर्जी मिल जाती है। यहाँ पे भी है कुछ plant, ये भी एमलीज के हैं।
और एक देखिए यहाँ पे एक जो plant आपको दिख रहा है, ये हमारी जो है शिमला मिर्च है, उसका plant यहाँ पे रह गया था, मैंने यहाँ पे सीडलिंग लगाई थी। तो देखिए अब इसमें दोबारा से फ्लोरिंग हो गई, हालांकि एक बार इसका टाइम गया है, फ्लोरिंग हो गई और फ्रूटिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे एक जो गुलाब की कटिंग लगाई थी वो देखिए इस पर भी जो बर्ड है वो आ गया, तो ये भी अच्छे से ग्रो कर रही है। ये जो plant है ये हम कहीं से निकाल के लेके आए थे, एक किसी जान पहचान के यहाँ पे ये बहुत सारे थे, तो हम बड़े बड़े ये निकाल के लेके आए थे। तो इसको लगाने के बाद ये जो है ग्रो नहीं कर रहा था, मैंने इसको यहाँ से कट कर दिया और फिर ये ग्रो हो गया। और ये plant है कस्टर्ड एप्पल का, सीताफल जिसको बोलते हैं, ये उसका है। ऐसे ही plant जो है घर पे भी लगे हुए हैं और यहाँ पे भी लगा रखे हैं हमने। और दोस्तों अभी सीज़न जो है सर्दियों के फूलों को आ गया है, तो मेरे यहाँ पे जो है अपने आप फूल निकलने लग रहे हैं, जो बीज यहाँ पे बिखरे थे वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए नस्टेशियम की जो बेल है उसका plant यहाँ पे ग्रो कर गया। और ये देखिए ये यार ये वो भिंडी जैसे फूल आता है, होलीओक, होलीओक का है। होलीओक के तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे उग रहे हैं। यहाँ पे देखिए होलीओक के, ये देखिए नस्टेरेशियम। और ये जो plant आपको दिख रहे हैं ये भी हमारा सीताफल का है, ये भी हम निकाल के लेके आए थे। इसको भी कट करने के बाद इसने ग्रोथ स्टार्ट की है। ये हमारी गुलाब की बेल है, इसकी इस बार हम ढेर सारी कटिंग लगाने वाले हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड में है ये बेल। दोस्तों ये हमारे अमरूद का plant है और इस पर इस बार जो है अमरूद लगे थे, लेकिन इसमें जो है मिलीबग लग गया ऊपर। तो ऊपर पपीता का पेड़ है इसके साथ में, उसमें लगा हुआ है तो उससे हो गया। और दोस्तों इस लीफ के नीचे जो है जो फल मक्खी है उसने अपने जो घर बना रखा है और अंडे दे रखे हैं। तो अभी हम इसको नहीं करेंगे क्योंकि काट लेती है। ये देखिए मैं नीचे दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर आपको दिखता है तो इस पत्ते के नीचे दिख रहा होगा छोटा सा घर इनका, ये खा जाती है। ये झुमका बेल है हमारी यहाँ पे रखी हुई है एक पॉली बैग में, जो हमारे घर के पास में एक नर्सरी जिन्होंने की थी उनके उनको उन्होंने कहा था कि मैं ले लूँगा, लेकिन अभी तक वो लेके नहीं गए। तो यहीं पे देखिए इसमें फूल आ गए पॉली बैग में ही, देखिए कितनी फैल गई है ये। एक लोकाट हमारा ये रहा, ये भी अच्छे से ग्रो कर रहा है। लेकिन इसमें जो है जब मैं लेके आया था तभी यहाँ तक था, तो ये सारी पत्तियाँ जो ऊपर की है बाद में इसमें आई है। और दोस्तों ये जो plant आपको दिख रहा है ये जो है कैजुरिन है bonsai वाला। तो इसको क्या मैंने पहले एक पोट में लगा रखा था, वहाँ से निकाल के मैंने यहाँ पे रख दिया और अभी भी ये पोट में है। तो मैंने सोचा एक बार थोड़ा सा ग्रो होगा तब इसको निकाल के एक बड़े पोट में शिफ्ट करेंगे। तो अभी ठीक है, अभी मौसम ठंडा भी है तो इसको हम एक दिन शिफ्ट कर देंगे। ये देखिए मिर्चों के plant जो अभी भी चल रहे हैं और अभी भी इनमें ढेर सारी मिर्च लग रही है और इनकी ना कोई केयर है, पानी बेचारे को बहुत कम मिलता है, फिर भी देखिए पूरे plant जो है मिर्ची से भरे हुए हैं। ये देखिए, और बहुत सी मिर्ची यहाँ से तोड़ के ले जाते हैं, फिर भी बहुत सी मिर्ची अभी भी लगी हुई है। ये मिर्ची देखिए, ये बीज जो है ये हम दिल्ली से लेके आए थे, वो है देखिए छोटी छोटी मिर्चें हैं, इनको यहाँ पे जोआ मिर्च बोलते हैं। ये देखिए इस plant पे देखिए कितनी लगी हुई है, गुच्छे के गुच्छे लगे होते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ सफाई पहले की थी, लेकिन फिर बारिश होती दोबारा से ऐसा हो गया। रीज़न देखिए वहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जो एक मधुमक्खी का छत्ता था, पहले मैं इसके वेट में था कि ये हटेगा तब यहाँ से plant निकालेंगे। अब ये तो हट गया, लेकिन एक जो यहाँ करुंदे के पेड़ में जो है वहाँ पे देखिए, अगर आपको दिख रहा हो तो वो रहा कितना बड़ा, तो वहाँ पे लग गया। अब ये है कि एक plant अगर हिलेगा यहाँ पे तो ये सारी यहाँ पे जो है फैल जाएगी और खाने को दौड़ेगी। और देखिए छिपकली बेल जो है मेरे पास वो यहाँ पे है, बहुत फैल गई यहाँ पे। इनको भी निकाल के सेट करना था। काम अभी बहुत है यहाँ पे करने के लिए, लेकिन अभी उतना टाइम मिल नहीं पाता। ये देखिए यहाँ पे भी है झुमका बेल, ये देखिए मधुकाम मधुमालती, ये देखिए नागफनी, ये मैंने निकाल के यहाँ पे डाल दी क्योंकि ये यहाँ पे <clears throat> रखी थी और देखिए कितनी बड़ी हो गई, बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई थी, तो मैंने निकाल के यहाँ पे फेंक दिया इसको, क्योंकि घर वाले लड़ रहे थे, घर बोले इनको नहीं लगाना है इसलिए। बाकी इसके और plant मेरे पास है। और एक ये कुंदरू की बेल यहाँ पे बहुत फैल गई। ये जंगली जो कुंदरू है ये एक वैसे तो बहुत अच्छी चीज़ है, इसकी सब्जी बना के खाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फैल गई है। और ये हमारा सेब का plant जो हमने लगाया था, देखिए काफ़ी अच्छे से बढ़ रहा है और काफ़ी ऊंचा चला गया है। मैंने कुछ दिन पहले इसकी देखिए आपको दिख रहा होगा गुड़ाई करके, और इसमें जो खाद है वो मैंने डाली है। अब इसका रिजल्ट देखें कैसा आता है। जो ग्रोथ है वो तो स्टार्ट हुई है, जैसे कि आपको दिख रहा है नई ग्रोथ है, ये देखिए सभी में। लेकिन मैं सोच रहा हूँ इस बार इसमें जो फ्लावरिंग है वो तब मज़ा आएगा। सेम यहाँ पे देखिए एक ये मौसमी का है या पता नहीं किन्नू का है, नर्सरी वाले ने तो किन्नू को कह के दिया था, अब इस पर लगेंगे तब पता चलेगा। और ये जो plant है ये बीज से लगाया हुआ है, माल्टे का plant है, ये हमने बीज से लगाया था वो है। एक ये आम का plant है जो हमारा बीज से मैंने लगाया था, देखिए कितनी तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है, बहुत अच्छा है। और यहाँ पे देखिए छत्ता लगा हुआ है और मिर्चें देखिए कितनी लगी हुई है, सामने वहाँ पे छत्ता है और यहाँ पे मिर्च, छत्ता बहुत भारी आ रही है। और वहाँ पे यार नींबू देखिए गुच्छे में कितने आ रहे हैं पहाड़ी नींबू पे। और दोस्तों ये एक लीची का plant है, इसमें अभी देखिए ग्रोथ स्टार्ट हो गई। पहले इसमें ग्रोथ नहीं हो रही थी, ये ऐसे पड़ा हुआ था। देखिए इसका जो इस तरह से हमने घेरा बनाया और इसमें से थोड़ी सी खाद दी तो इसकी ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई। और ये भी लीची है, ये काफ़ी टाइम की है, लेकिन ये क्या यहाँ पे जो हमने फाइकस की कटिंग लगाई थी उसमें फंस के रह गई है। तो इस बार सर्दियों में ये सारे फाइकस के plant हम हटा देंगे ताकि ये जो लीची का plant है ये अच्छे से बढ़ सके। और यहाँ पे देखिए नींबू, ये नींबू जो है हमने कटिंग से लगाया था, बिना बीज का नींबू जो होता है वो। और इसमें जो इस बार नींबू भी आए थे और इसकी इसकी ग्रोथ है कितनी तेज़ी से जा रहा है। ये जो अमरूद है बड़े बड़े दिख रहे हैं आपको, ये बीज से लगाए हुए हैं।
एक ये मौसमी का है, इसका पता नहीं क्या लगेगा इसमें। अभी इसमें जो इन प्लांटों में जब कीड़े लगते हैं जो पत्ते खाने वाले, मैं कभी भी उनके लिए स्प्रे नहीं करता, क्योंकि इसमें पत्ते बहुत आए, बहुत आ जाएंगे, तो मैं उनको खाने देता हूँ ताकि जो तितली के जो प्यूपा बनता है वो उससे तितली बन के उड़ जाए, तो इसलिए मैं उनको खाने देता हूँ। मेरे सारे प्लांटों में ये लगे हुए हैं जिनमें मैंने कभी उनमें स्प्रे वगैरह नहीं किया। और यहाँ पे देखिए ये एक आड़ू है, आड़ू का plant एक हमने पहले भी लगाया था, वो क्या है I think तीन चार साल बाद जो है ख़राब हो गया था, क्योंकि इनमें जो है टाइम टू टाइम दवाई डालनी होगी, दीमक की वजह से जो है यहाँ पे ज़्यादातर ये plant जो है ख़राब हो जाते हैं। एक हमारे पास ये चीकू है, ये वैरायटी थोड़ी सी अलग लग रही है। इसके जो पत्ते हैं देखिए थोड़े से चौड़े चौड़े हैं, देखते हैं कौन सी वैरायटी लगती है। और ये देखिए मिर्च कैसे लगी हुई है, ये देखिए, ये देखिए। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी मेरे यहाँ के एरिया की जो मैंने आपको दिखा दी। अगर आप कहेंगे तो नेक्स्ट टाइम में जो है मेरे वहाँ पे जहाँ पे चकोतरा लगा हुआ है उस एरिया की अपडेट और दे दूंगा, और फिर उसके बाद तीसरी अपडेट हम देंगे जो छत पे जो plant रखे हैं उसकी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, GoPro से हमने शूट किया है, अगर अच्छा लगा हो या कुछ कमी हो इस कैमरे के अंदर कोई कमी हो या कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं, कुछ सेटिंग इसकी जो चेंज कर सकते हैं, कुछ भी आपको इसके बारे में पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।